नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका hifiteachingclasses पर। मैं जयप्रकाश एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज हम कराने वाले हैं रेशियो का PART-5। इससे पहले हमने PART-4 में कुछ रेशियो के क्वेश्चन अपलोड कर चुके हैं, उन क्वेश्चनों को देखना ना भूलें। अगर शुरुआत से देखोगे तो अच्छे से समझ में आएगा। चलो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। हम देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन पहला है हमारा, 50 लीटर के एक मिश्रण में शराब और सोडा का अनुपात थ्री RATIO टू है, ठीक, और सिक्स RATIO सेवन का अनुपात बनाने के लिए कितना सोडा मिलाया जाना चाहिए। देखो इस तरह के क्वेश्चनों में करना क्या है आपको, जैसे मान लो हमें दिया है, इसमें टोटल मिश्रण कितना दिया है 50 लीटर, ठीक, टोटल दिया है 50 लीटर, ठीक है ना। अब क्या करना है हमें, शराब और सोडा का अनुपात दे रहा है इसमें थ्री RATIO टू में, शराब और सोडा यानी एसिड, एल्कोहल और सोडा, ठीक। अब क्या करना है, इसमें रेशियो दे रहा है थ्री RATIO टू और सिक्स RATIO सेवन का अनुपात बनाने के लिए कितना सोडा मिलाया जाना चाहिए, यानी कि सोडा मिलाया जा रहा है, किस कितना रेशियो बनाया जा रहा है सिक्स RATIO सेवन। अगर सोडा मिलाया जा रहा है इसमें, तो एक बात बताइए मुझे, कोई भी मान लो मिश्रण है जिसके अंदर मान लो एक, एक बर्तन है मेरे पास, इसमें मैंने वाटर और मिल्क, वाटर और मिल्क डाला है इसमें, यानी कि इसमें मेरा मान लो 20 लीटर ये है वाटर, 10 लीटर मिल्क है, ठीक है। अगर मैं इसमें, अगर मैं इसमें 10 लीटर पानी और मिला दूं, अगर मैं इस बर्तन के अंदर 10 लीटर पानी और मिला दूं तो मेरा मिल्क बढ़ेगा या वही रहेगा, ये बताओ पहले। देखो अगर मैं इसमें 10 लीटर पानी और मिला देता हूं तो कितना हो जाएगा, ये 30 लीटर पानी हो जाएगा। पर लेकिन ये बताओ मुझे, दूध बढ़ेगा क्या? दूध का रेशियो जो 10 लीटर है इसमें पानी को छोड़ के दूध का रेशियो 10 लीटर है, ये बढ़ेगा क्या? नहीं बढ़ेगा, ये 10 लीटर ही रहेगा। पर लेकिन मिश्रण क्या हो जाएगा, 40 लीटर। मिश्रण क्या हो जाएगा, 40 लीटर, 30 लीटर वाटर और 10 लीटर मिल्क, तो क्या हो जाएगा मिश्रण 40 लीटर। पर लेकिन रेशियो के अनुसार 20 लीटर पहले था, 10 लीटर मिलाया पानी, 30 लीटर बना।
दूध कितना था? 10 लीटर पहले था, अब भी 10 लीटर ही है। तो मिश्रण कितना हो गया हमारा? 40 लीटर मिश्रण हो गया। 30 लीटर से 40 लीटर का मिश्रण हो गया, पर लेकिन मिल्क हमारा 10 लीटर ही रहा। तो देखो इसी तरह से ये क्वेश्चन होना है, कैसे होना है देखो, करना क्या है हमें। अब ये देखो इसमें क्या कह रहा है क्वेश्चन में, सोडा मिलाया जाना है, यानी कि छः रेशियो सेवन का, सिक्स रेशियो सेवन का अनुपात बनाने के लिए कितना सोडा मिलाया जाना चाहिए। सोडा मिलाया जाना चाहिए, यानी कि सोडे को मिला रहा है तो हमारा जो शराब है, शराब क्या रहेगी बताओ। अगर सोडे को मिलाएगा इसमें तो शराब क्या रहेगी, जितनी पहले थी उतनी ही रहेगी। तो उतनी पहले कितनी थी, देखो पहले कितनी थी, तीन, तो तीन ही रहनी चाहिए। पर लेकिन करना क्या है हमें, तीन को बनाने के लिए तो इसमें भाग करना पड़ेगा, तो हमारा सिंपल नहीं हो पाएगा, थोड़ा कैलकुलेटिव हो जाएगा। तो हमें करना क्या है, इस सिक्स के बराबर इस तीन को भी करना है, सेम करना है, यानी कि एल को एल को समान करना है। तो हम क्या करेंगे, इसमें दो से गुणा कर देंगे। अगर इसमें दो से गुणा कर रहे हैं तो इसमें भी दो से गुणा करना पड़ेगा, ठीक। अब देखो एल को एल कितना हो गया, छः, सोडा, सोडा कितना हो गया, चार, एल्कोहल छः सोडा चार। अब देखो सिक्स रेशियो सेवन का अनुपात बनाने के लिए सोडा मिलाया गया है, तो क्या बना है, सिक्स रेशियो सेवन में कितना मिलाया गया है सोडा, देखो पहले चार था, अब हो गया सात, तो कितना मिला है, तीन, कितना मिला है, तीन, तीन रेशियो मिलाया गया है। अब देखो टोटल मिश्रण हमारे पास दिया है पचास, अगर टोटल मिश्रण हमारे पास पचास दिया है तो हमारे पास यहाँ देखो कितना मिश्रण है अलग अलग में, अलग अलग में देखो कितना कितना मिश्रण है रेशियो में, ये छः रेशियो है, ये चार रेशियो, तो कैसे करोगे, दस रेशियो के बराबर दिया है कितना, पचास, कितना दे रहा है, दस रेशियो के बराबर दे रहा है पचास, तो एक रेशियो के बराबर कितना हो जाएगा, पाँच, एक रेशियो के बराबर पाँच हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, ठीक है। अब ये देखो अगर एक रेशियो के बराबर पाँच है तो यहाँ से हमारा सोडा चार से सात हुआ, तो कितना बढ़ाया गया, तीन, तो तीन बढ़ा गया, बढ़ाया गया तो थ्री रेशियो के बराबर कितना हो जाएगा, एक रेशियो के बराबर पाँच है तो थ्री रेशियो के बराबर पाँच से मल्टीपल इसमें कर दो तो कितना हो जाएगा, पंद्रह, कितना हो जाएगा, पंद्रह। इसमें पंद्रह लीटर सोडा और मिलाया जाना चाहिए जिससे सिक्स रेशियो सेवन का अनुपात हमारा हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा सही रहेगा हमारा, ऑप्शन रहेगा हमारा बी। ऑप्शन कौन सा सही रहेगा, ऑप्शन बी। ठीक है दोस्तों, चलो अगला क्वेश्चन करवाए।
चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है इसमें, एक कारखाने में मजदूरों की संख्या सात रेशियो छः से कम कर दी गई, उनकी प्रतिदिन की तनख्वाह से तेरह रेशियो चौदह बढ़ा दी गई। यदि इससे प्रतिदिन की कुल तनख्वाह सात हजार रुपये कम हो गई तो अभी प्रतिदिन की तनख्वाह क्या है। देखो क्या कह रहा है ये, मान लो मेरी एक, मान लो ये हमारी क्या है, एक फैक्ट्री है कोई, ठीक, ये फैक्ट्री है, इसमें क्या है कि हमारे मजदूर काम करते हैं सेवन रेशियो सिक्स, यानी कि पहले हमारे सात मजदूर काम करा करते थे, इसमें पहले सात मजदूर काम करते थे। अब क्या हो रहा है, इसने क्या किया है चतुराई से, इसने छः मजदूर कर दिए। क्या कर दिए, पहले सात थे छः कर दिए। पर लेकिन होता क्या था, जो सात मजदूर हैं उनको पहले तनख्वाह मिलती थी, पहले तनख्वाह कितनी मिलती थी, रेशियो क्या है तेरह, पहले सात थे तो तेरह तनख्वाह मिलती थी प्रत्येक मजदूर को, कितनी मिलती थी तेरह। लेकिन अब क्या हो गई है, इनकी तनख्वाह बढ़ के चौदह, क्या हो गई है चौदह। मजदूर हमारे पहले सात थे, तनख्वाह कितनी थी तेरह, मजदूर हमारे छः हो गए, तनख्वाह कितनी हो गई चौदह। तो देखो अब, अब क्या कह रहा है क्वेश्चन में, यदि इसे प्रतिदिन की कुल तनख्वाह में सात हजार रुपये की कमी हो गई तो अभी प्रतिदिन की तनख्वाह क्या है। देखो अब ये पूछना क्या चाह रहा है क्वेश्चन में, पहले जो खर्च करती थी कंपनी अब कितना खर्च कर रही है ये पूछ रहा है बस, और कुछ नहीं है। अंतर दिया है इसमें इन दोनों का सात हजार रुपये बस, और कुछ नहीं है। देखो क्या है यहाँ से, देखो इनका सेवन इंटू तेरह कितना हो जाएगा, तेरह सत्ते इक्यानवे, इक्यानवे। पहले इक्यानवे रुपये बांटा करते थे ये, जब सात मजदूर काम करते थे कंपनी में तो तेरह रुपये के हिसाब से इक्यानवे रुपये बांटा करते थे। अब क्या हो रहा है, छः मजदूर काम करते हैं, चौदह रुपये के हिसाब से चौरासी रुपये बांटते हैं। तो कितने रुपये कम बांट रहे हैं ये, देखो सात रुपये कम, कितने रुपये, सात रुपये। पर लेकिन क्वेश्चन क्या कह रहा है, कितने रुपए कम कर रहे हैं, सात हजार रुपये कम बढ़ रहे हैं। कितने, सात हजार। तो एक रेशियो सेवन रेशियो के बराबर अगर सात हजार है तो देखो एक रेशियो के बराबर कितना हो जाएगा, एक हजार। बस ऐसे हो गया एक हजार। देखो करने की कोई ज़रूरत नहीं है वैसे, पर लेकिन कुछ स्टूडेंट नए हैं तो इनको थोड़ा बताने के लिए, समझाने के लिए, अगर मैं डायरेक्ट ही करता चला जाऊं तो उनके दिमाग में कुछ आए ना, तो मेरा फ़ायदा क्या है समझाने का। देखो हो गया, अब देखो डायरेक्ट समझो, सेवन रेशियो के बराबर सात हज़ार है तो एक रेशियो के बराबर हो गया हमारा एक हज़ार, ठीक, एक हज़ार। अब देखो पहले हमारा खर्च कितना करता था, इक्यानवे रेशियो, अब क्या खर्च हो रहा है, चौरासी रेशियो। तो बस कर दो, एक हज़ार का इक्यानवे से गुणा कर दो, इसमें एक हज़ार का गुणा हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा इक्यानवे हज़ार, ठीक है, ये चौरासी इंटू एक हज़ार, ये हो जाएगा हमारा चौरासी हज़ार, कितना हो जाएगा, चौरासी हज़ार, ठीक। ये हमारा हुआ आंसर, क्या हुआ आंसर। देखो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर है हमारा बी। देखो ये है क्वेश्चन, कोई दिक्कत क्वेश्चन में समझने में? देखो इसी तरह के क्वेश्चन होंगे सारे, देखते चलो। देखो अगला क्वेश्चन देखो, अब देखो क्या करना है, दूसरा क्वेश्चन देखो, देखो एबीसी की आय का अनुपात दे रहा है इसमें सात रेशियो नौ रेशियो बारह तथा उनके खर्च का अनुपात दे रहा है आठ रेशियो नौ रेशियो पंद्रह। यदि ए अपनी आय का एक बट्टे चार बचाता है तो अपनी तो उनकी बचत का अनुपात क्या है, इन तीनों की बचत का अनुपात निकालना है हमें। देखो कैसे निकालना है, ए बी सी, ठीक है, क्या रेशियो दिया है सेवन, ये क्या है इनकम, क्या दे रहा है सेवन नाइन और ट्वेल्व, ठीक। खर्च का क्या दे रहा है हमारा, खर्च का दे रहा है रेशियो आठ रेशियो नौ रेशियो पंद्रह, ठीक। देखो अब इसमें करना क्या है हमें, अगर ऐसे निकालने बैठोगे तो नहीं आने वाला। करना क्या है, हमको दोनों को अलग-अलग दिखाना है। माना हमने, क्या मानना पड़ेगा इसमें, जो इनकी इनकम है उसे एक्स मानेंगे और जो खर्च है उसको वाई, खर्च को इनकम को एक्स और खर्च को वाई, ठीक, इनकम को एक्स खर्च को वाई मानेंगे। तो क्या करेंगे इसमें, इसको सेवन एक्स, इसको नाइन एक्स, इसको ट्वेल्व एक्स, इसको एट वाई, इसको नाइन वाई, इसको फिफ्टीन वाई। देखो अब क्या करना है इसमें, ये अपनी आय का एक बट्टे चार बचाता है तो उनकी बचत का अनुपात क्या है, क्या करना है इसमें, ए से चलना है। देखो क्या कह रहा है, ए अपनी आय का एक बट्टे चार बचाता है, तो देखो ए को लो पहले, क्या करना है, ए को लेना है सेवन एक्स, यानी ए की आय कितनी है सेवन एक्स, ए अपनी आय का कितना बचा रहा है एक बट्टे चार, ए अपनी आय का क्या बचा रहा है एक बट्टे चार। पर लेकिन एक बात बताओ, यहाँ से कितना बचा रहा है, देखो असलियत में क्या बचा रहा है रेशियो में? यहाँ से हम, यहाँ से हमने कर लिया, ए अपनी आय का एक बट्टे चार बचाता है, तो यहाँ से देखो रेशियो में क्या बचा रहा है, तरीका देखो, इनकम क्या है सेवन एक्स, खर्च क्या है एट वाई। देखो अगर इनकम में से खर्च चला जाएगा तो क्या आएगा, बचत। क्या आएगा, बचत। तो हमने क्या लिखा है, ये ए अपनी आय का एक बट्टे चार बचाता है, तो हमने क्या लिखा है, बचत। तो क्या करेंगे इसे, seven x minus eight y, seven x minus eight y, ठीक है। इनकम में से खर्च को घटाया तो क्या आई, बचत, ठीक है। अब बस कर दो इसे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो इससे। देखो सेवन एक्स ऐसे के ऐसे ही, सात चौको अट्ठाईस, अट्ठाईस एक्स माइनस आठ चौक बत्तीस वाई, ठीक है। अब देखो अट्ठाईस एक्स से सेवन एक्स गई तो कितने बचे, या इधर ले जाओ या इधर ले आओ, देखो इधर ले आओ तो ये हो जाएगा, हो जाएगा इक्कीस एक्स माइनस के इक्कीस एक्स बराबर माइनस के बत्तीस वाई, ठीक है। माइनस से माइनस कैंसिल आउट, ठीक है। अब क्या करना है, देखो कितना हो गया, एक्स का कितना हो जाएगा बत्तीस, देखो एक्स का हो जाएगा बत्तीस और वाई का हो जाएगा हमारा इक्कीस। क्या हो जाएगा, एक्स का बत्तीस वाई का इक्कीस, एक्स का मान बत्तीस और वाई का इक्कीस, बस हो जाएगा क्वेश्चन। अब एक्स वाई का मान यहाँ पे रख दो, दोनों को घटा दो, बस आंसर। देखो करके देखो, बत्तीस इंटू सेवन करो, देखो बत्तीस इंटू सेवन यानी सेवन इंटू बत्तीस, देखो बत्तीस तो ये वाले हैं, ये वाले बत्तीस, एक्स का मान क्या है बत्तीस एक्स वाले, रेशियो नाइन इंटू बत्तीस, ठीक है, ये वाले बत्तीस, रेशियो ट्वेल्व एक्स यानी ट्वेल्व एक्स का मतलब ट्वेल्व इंटू बत्तीस, ठीक है। अब एट वाई, एट वाई का मतलब इक्कीस, ratio nine y, nine y का मतलब नाइन इंटू इक्कीस, ठीक है। अब पंद्रह वाई, पंद्रह इंटू इक्कीस, इसका गुणा कर दो, बस हो गया क्वेश्चन, कर दो। देखो आठ बाई नौ बाई पंद्रह बाई, ठीक। अब देखो गुणा करो, सात दूनी चौदह, चौदह की चार, यहाँ से करो हासिल एक, ठीक है, सात तीन इक्कीस और दो, इक्कीस और एक बाईस, ठीक है, नौ दूनी अठारह, अठारह की आठ हासिल एक, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस और एक अट्ठाईस, बारह दूनी चौबीस, चौबीस की चार हासिल दो, बारह तीन छत्तीस और दो अड़तीस। अब देखो इसे, आठ एकन आठ, आठ दूनी सोलह, नौ एकन नौ, नौ दूनी अठारह, पंद्रह एकन पंद्रह, ठीक, पंद्रह की पाँच हासिल एक, पंद्रह दूनी तीस और एक इकतीस, बस घटा दो इसे, ये बचत का रेशियो आएगा हमारा। क्या आ जाएगा देखो, 224 में से 168 गई तो कितने बचे, छः, यहाँ क्या होगा ग्यारह, ग्यारह में से छः गई तो पाँच, ठीक, छप्पन रेशियो, यहाँ से घटाओ सोलह, सोलह में से नौ गई तो कितने बचे, सात, ठीक, सोलह में से नौ गई तो सही आया है ये, दो सौ अठासी, आठ, अठारह, अठारह में से नौ गई तो नौ, ठीक। अब देखो नौ हो जाएगा यहाँ से अठारह, अठारह में से नौ गई तो नौ, सात में से आठ जाएंगे, सत्रह में से आठ गई तो सत्रह में से आठ गई तो हमारे हो जाएंगे दो और सात नौ, ठीक, रेशियो। अब देखो इसे घटाओ, ये हो जाएगा चौदह, चौदह में से पाँच गई तो कितने बचे, नौ, ठीक है, सात में से एक गया तो छः, ठीक। क्या रेशियो बना हमारा, छप्पन रेशियो निन्यानवे रेशियो उनहत्तर, छप्पन रेशियो निन्यानवे रेशियो उनहत्तर। ऑप्शन नंबर क्या है हमारा, बी। ऑप्शन नंबर क्या है हमारा, बी। देखो इस तरह होना है ये क्वेश्चन, ठीक। देखो अगला क्वेश्चन देखो अब, ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखो, इसी तरह का क्वेश्चन है, इसे करो इसे भी। देखो क्या है, ए बी सी की आय का अनुपात दे रहा है three ratio four ratio five, A A B C, A B C का रेशियो क्या है? Three ratio four ratio five, ठीक। आय का, किसका? आय का अनुपात। खर्च का अनुपात कितना दे रहा है इसमें? खर्च का अनुपात दे रहा है हमें चार रेशियो पाँच रेशियो छः, ठीक। उसी तरह करना है, करना क्या है, इसको एक्स, इसको वाई, ठीक। ए अपनी आय का एक बट्टे छः बचाता है, इसमें क्या कह रहा है, ए अपनी आय का एक बट्टे छः बचाता है, तो ए बी सी की बचत का अनुपात क्या है? ए अपनी आय का कितना बचा रहा है, थ्री एक्स इंटू एक बट्टा छः बराबर, यहाँ से देखो कितना बचा रहा है, three x minus four y, क्या बचा रहा है, three x minus four y. बस हो गया क्वेश्चन। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो या ऐसे यहाँ से काट दो पहले दो बार, ठीक है। अब देखो दो से गुणा कर दो इसे, ये एक्स ही रहेगा, दो से six x minus eight y, ठीक है। इधर ले आओ, ये हो जाएंगे माइनस के फोर है, फोर एक्स, ठीक, फाइव एक्स बराबर माइनस एट वाई, माइनस से माइनस कैंसिल आउट, ठीक है। एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी एट, वाई की वैल्यू आ जाएगी हमारी फाइव। देखो आ गई एक्स की वैल्यू एट, वाई की वैल्यू फाइव, ठीक। अब देखो अब क्या करना है इसमें, बस इसे रख दो, यहाँ पे रख दो three into eight ratio four into eight ratio five into eight, ठीक। अब दूसरा वाला देखो, four into five ratio five into five into six into five, क्या हो जाएगा देखो, ये तो हो जाएगा हमारा आठ तीन चौबीस, ठीक, रेशियो आठ चौक बत्तीस, आठ पंच चालीस, बीस, पच्चीस, तीस। देखो बचत का रेशियो क्या आएगा, इनसे इन्हें घटा दो, ये हो जाएगा चार रेशियो कितना हो जाएगा सेवन, ये हो जाएगा दस। तो कितना आया बचत का रेशियो, चार रेशियो सेवन रेशियो टेन। देखो ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर है हमारा A, option number A, option number A, option number A. चलो देखो अगला क्वेश्चन देखो अब।
अगला क्वेश्चन देखो क्या है हमारा, ए और बी की आय का अनुपात दे रहा है इसमें पाँच रेशियो सात है, उनके खर्च का अनुपात दे रहा है नौ रेशियो ग्यारह। यदि ए बारह सौ रुपये बचाता है, बी दो हज़ार रुपये बचाता है, तो दोनों की आय क्या है? देखो क्या पूछ रहा है इसमें, ए और बी की आय दे रहा है इसमें फाइव रेशियो सेवन, क्या दे रहा है इनकम है फाइव रेशियो सेवन में, ठीक है। खर्च का अनुपात कितना दे रहा है इनका, खर्च का अनुपात है नौ रेशियो ग्यारह, क्या दे रहा है नौ रेशियो ग्यारह। इस क्वेश्चन को कैसे करोगे, देखो करना क्या है इसमें, कुछ नहीं करना है। इस तरीके के कोई भी क्वेश्चन आते हैं, अलग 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 बचत देते हैं, अलग अलग हमारी बचत आती है, तो कैसे करेंगे इन क्वेश्चनों को। देखो इसको करेंगे five x upon seven x minus कितनी बचत है बारह सौ, इसकी क्या है ए की बारह सौ माइनस इसकी क्या है बी की दो हज़ार, ठीक दो हज़ार, ठीक है। अब देखो दिखाई दे रहा है, चलो नीचे लिखते हैं। देखो इसे हटाओ, इस तरीके से नहीं करना है। देखो क्या करना है, ए अपॉन बी इस तरीके से करना है। चल गए फाइव एक्स माइनस बारह सौ, ठीक है। दूसरा क्या है, five x seven x minus दो हज़ार, ठीक ठीक है। अब क्या है, कितना रेशियो हो रहा है, किसका रेशियो दिया है इसमें, खर्च का अनुपात, खर्च का अनुपात कितना है नौ रेशियो ग्यारह, कितना है नौ रेशियो ग्यारह। बस गुणा कर दो इसका, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, क्या हो जाएगा ग्यारह पन्ना पचपन एक्स माइनस बारह इंटू ग्यारह एक सौ बत्तीस डबल जीरो बराबर नौ सत्ती तिरसठ, तिरसठ एक्स माइनस अठारह हज़ार, क्या हो जाएगा अठारह हज़ार। देखो ये कितने हैं, ये तिरसठ एक्स हैं, ठीक। यहाँ से तिरसठ एक्स, अगर पचपन एक्स अगर इधर ले आओ तो माइनस के हो जाएंगे, तिरसठ एक्स को इधर लेके आओगे पचपन एक्स की तरफ तो माइनस की हो जाएंगे, तो कितने बचेंगे पाँच और तीन आठ एक्स, माइनस के एट एक्स बराबर, इधर से इधर ले जाओ इसे तो ये प्लस का हो जाएगा, ठीक है। तो क्या बचेगा, देखो अठारह हज़ार में से और कितने घटाने हैं, देखो सात में से तीन गए चार, कितने बचे? अड़तालीस सौ। अड़तालीस सौ किसके बचे? माइनस के, ठीक है। माइनस से माइनस कैंसल आउट, आठ से छः बार, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी? छः सौ। X की वैल्यू क्या आ जाएगी? छः सौ। बस सैलरी निकाल दो इन दोनों की, कितनी थी? ए की कितनी थी? फाइव एक्स, इसकी कितनी थी? कितनी थी? सेवन एक्स। तो बस हो गया फाइव एक्स इंटू छः हज़ार छः सौ, सॉरी सेवन इंटू छः सौ कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा तीन हज़ार और ये हो जाएगा हमारा बयालीस सौ। कितना हो गया? तीन हज़ार बयालीस सौ। क्या ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर है हमारा ए। ऑप्शन नंबर क्या है? ए। देखो इस तरीके से क्वेश्चन होना है ये। इस तरीके के क्वेश्चनों को इसी तरह से करना, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। अलग अलग अगर बचत दी है इसमें तो इसी तरह से क्वेश्चन करना पड़ेगा, जब ही अच्छे से आंसर आएगा, ठीक है। चलो देखो अगला क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन है ए और बी का रेशियो दे रहा है चार अनुपात तीन की आय का अनुपात है, उनके खर्च का अनुपात है दो रेशियो एक। यदि प्रत्येक व्यक्ति की बचत छः हज़ार है तो ए और बी की आय ज्ञात कीजिए। प्रत्येक व्यक्ति की बचत कितनी है? छः हज़ार। तो इसमें तो बचत सेम है दोनों की, तो कैसे करोगे? देखो से इस क्वेश्चन के कैसे करेंगे। ए और बी, ठीक, इसका रेशियो है चार रेशियो तीन, ठीक, खर्च का अनुपात कितना है? दो रेशियो एक। अब देखो कैसे करोगे इसे। अगर आय दी है हमें, खर्च दिया है, ठीक, अब बचत निकालनी है, सेविंग। बचत कैसे निकालोगे? यहाँ से इसे घटाओगे कितना बचा? दो, यहाँ से इसे दो, दोनों की क्या बचत हो रही है? दो रेशियो दो में, ठीक है, दो रेशियो दो में। अगर दोनों की बचत दो रेशियो दो में है तो सेम हुई ना, सेम हुई, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। सेम दो रेशियो बराबर दे रहा है हमें छः हज़ार, कितना दे रहा है? छः हज़ार। तो एक रेशियो के बराबर कितना हो जाएगा? तीन हज़ार। कितना हो जाएगा? तीन हज़ार, ठीक है। अगर एक रेशियो के बराबर तीन हज़ार है तो दोनों की बचत निकालनी, वो निकालनी इनकम है हमें, किसकी इनकम निकालनी है? ए और बी की। तो क्या हो जाएगी? चार इंटू तीन हज़ार और थ्री इंटू तीन हज़ार कितनी हो जाएगी? इसकी बारह हज़ार, इसकी नौ हज़ार, कितनी हो जाएगी? बारह हज़ार और नौ हज़ार। ऑप्शन कौन सा है? ए, ऑप्शन नंबर ए। देखो इस तरह क्वेश्चन होना है, देखो ठीक है। देखो अगला क्वेश्चन देखो, चलो देखो अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारा, ए और बी की आय का अनुपात है थ्री रेशियो फोर है और उनके व्यय का अनुपात यानी खर्च का अनुपात दे रहा है दो रेशियो तीन। देखो कैसे करना है इसे, ए और बी की आय का अनुपात कितना है, क्या है? थ्री रेशियो फोर, ठीक। आय इनकम, खर्च क्या है, खर्च है हमारा दो रेशियो तीन, ठीक है। अब देखो क्या करना है इसमें, यदि बी का नब्बे परसेंट व्यय ए की आय के बराबर है तो ए और बी की बचत का अनुपात क्या है। देखो कैसे करना है, इसमें कह रहा है बी का नब्बे परसेंट व्यय ए की आय के बराबर है तो ए और बी की बचत का अनुपात क्या है। देखो कैसे करना है इसको, इसको दो तरीके से कर सकते हैं हम। कैसे करोगे, इसे x मानो, इसको भी x करो, ठीक है। इसका नब्बे परसेंट व्यय, बी का नब्बे परसेंट, सॉरी, इसको y रखो, इसको y, ठीक है, इसको x, इसको x, ठीक है। देखो क्या करना है हमें, बी का, बी का नब्बे परसेंट व्यय यानी कि बी का जो खर्चा है, बी का खर्चा क्या है थ्री वाई, बी का नब्बे परसेंट व्यय ए की आय के बराबर है, ए की आय के बराबर, ठीक। तो कैसे करोगे, बी का नब्बे परसेंट व्यय यानी बी का नब्बे परसेंट व्यय, नब्बे परसेंट कितना हो जाएगा, बी का नब्बे परसेंट नब्बे बटा सौ, ठीक। बी का नब्बे परसेंट व्यय ए की आय के बराबर है, ए की आय कितनी है थ्री एक्स, ठीक। बी का नब्बे परसेंट व्यय ए की आय के बराबर है, ए और बी की बचत का अनुपात क्या है? देखो जीरो से जीरो, ठीक है। अब देखो ये हो जाएगा हमारा नौ तीस सत्ताईस बाई, ये हो जाएगा तीस एक्स, ठीक है। इसे तीन से काट दोगे ये हो जाएगा नौ, इसे तीन से काट दोगे ये हो जाएगा दस। तो x बराबर तो हमारा नौ आ गया और y बराबर आ गया दस, ठीक। देखो x बराबर नौ और y बराबर दस, इसको क्या करोगे, यहाँ गुणा करना है बस, और कुछ नहीं करना है। देखो ये हो जाएगा थ्री इंटू नाइन और four into nine, two y into दस और थ्री इंटू दस। देखो क्या रेशियो बना, ये हो जाएगा सत्ताईस और ये हो जाएगा नौ चौक छत्तीस और ये हो जाएगा, ये हो जाएगा बीस और ये हो जाएगा हमारा तीस। अब देखो क्या हुआ, अब समझो क्वेश्चन को। <clears throat> हो गया, यहाँ से क्या हो रहा है, ये है, ये बी है, बी की यदि बी का नब्बे परसेंट व्यय, बी का नब्बे परसेंट व्यय एक ही आय के बराबर है, यानी कि इसका नब्बे परसेंट एक ही आय के बराबर है, तो इसका नब्बे परसेंट, तीस का नब्बे परसेंट क्या हुआ सत्ताईस, तो एक ही आय हो गई सत्ताईस। कितनी हो गई, ये क्वेश्चन यही कहना चाह रहा है, एक ही आय कितनी है सत्ताईस, यानी कि एक ही आय हमारी बी के नब्बे परसेंट के खर्च के बराबर है। किसके, बी के नब्बे परसेंट खर्च के बराबर एक ही आय। तो बस बचत का रेशियो निकाल दो, इसमें क्या हो जाएगा सेवन, यहाँ से वो क्या हो जाएगा सिक्स, तो रेशियो क्या आया seven ratio six. Option number क्या रहेगा हमारा डी, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो चलो देखो, देखो अगला क्वेश्चन देखो क्या है अगला क्वेश्चन। पी और क्यू का रेशियो दे रहा है दो रेशियो एक के अनुपात में। ये क्या है इनकम, इनकी क्या है इनकम। पी और क्यू दो रेशियो एक के अनुपात में कमाते हैं और वे पाँच रेशियो तीन में खर्च करते हैं तथा तीन रेशियो एक में बचत में, उनकी बचत क्या है तीन रेशियो एक बचाते हैं। यदि पी और क्यू की कुल बचत आठ हज़ार रुपये है तो प्रत्येक की मासिक आय क्या होगी। देखो इस तरह के क्वेश्चनों को क्या करेंगे हम, सबसे पहले ये देखो इसमें बचत क्या है? आठ हज़ार रुपये। पी और क्यू की बचत कितनी है? आठ हज़ार रुपये। तो करना क्या है हमें? रेशियो कितना दे रहा है? थ्री रेशियो बचत का, सेविंग का रेशियो कितना है? थ्री रेशियो वन। तो कितना, कितना हो गया? फोर रेशियो। फोर रेशियो के बराबर दे रहा है आठ हज़ार। कितना दे रहा है? आठ हज़ार। अगर फोर रेशियो के बराबर आठ हज़ार है तो कितना हो जाएगा? एक रेशियो के बराबर दो हज़ार। ठीक है, एक रेशियो के बराबर दो हज़ार। तो बचत क्या क्या हो जाएगी? थ्री इंटू दो हज़ार और ये हो जाएगी दो हज़ार। तो क्या हो गई बचत? देखो ये हो गई हमारी छः हज़ार, ठीक है, और ये हो गई हमारी दो हज़ार। ठीक, अब लिख लो, अलग लिख लो इसे, बस इतना करके बस अलग लिख लो, छः हज़ार और दो हज़ार। क्या हो गई? छः हज़ार और दो हज़ार। ये P है और ये Q है। ठीक, बचत क्या है इसकी? P की छः हज़ार, Q की दो हज़ार। अब देखो इनकम क्या है? टू एक्स, नीचे से आओ, टू एक्स अपॉन एक्स। ठीक है, क्या है बचत? छः हज़ार। इसकी क्या है बचत? दो हज़ार। ठीक, खर्च क्या है इसका? वे कितना खर्च करते हैं? पाँच रेशियो तीन में खर्च करते हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ये हो जाएगा सिक्स एक्स माइनस छः तीन अठारह, अठारह हज़ार बराबर फाइव एक्स माइनस कितना हो जाएगा? दो हज़ार इंटू पाँच, दस हज़ार। ठीक, अब देखो यहाँ से इधर लेके आओगे ये हो जाएगा एक्स। ठीक, इधर लेके जाओ ये कितना हो जाएगा? आठ हज़ार। कितना हो गया? आठ हज़ार। अब देखो एक्स बराबर आया हमारा आठ हज़ार, तो दोनों की क्या पूछा है? मासिक आय क्या होगी? प्रत्येक की मासिक आय क्या हो जाएगी बताओ। देखो रेशियो क्या था हमारा? इनकम का रेशियो था टू रेशियो वन। ठीक, टू रेशियो वन, तो इसमें एक्स लगी है, इसमें भी एक्स मानोगे। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा टू इंटू एट, कितना हो जाएगा? सोलह हज़ार। इसका हो जाएगा आठ हज़ार। ठीक, सोलह हज़ार और आठ हज़ार। पी और क्यू की आय कितनी हो गई? सोलह हज़ार और आठ हज़ार। ऑप्शन नंबर क्या है हमारा? बी। ऑप्शन नंबर क्या है? बी। देखो इस तरह से होने हैं क्वेश्चन। कोई दिक्कत है इस क्वेश्चन में बताओ। देखो अगला क्वेश्चन देखो। अब इसी तरह से सारे क्वेश्चन होने हैं इसी तरह से। अगर बचत सेम दे दी जाती है तो तो रेशियो से डायरेक्ट ही कर सकते हो, अगर अलग-अलग बचत दी जाती है तो थोड़ा सा उसमें एक्स मान के करना पड़ेगा, दिक्कत नहीं आएगी आपको। देखो अगला क्वेश्चन क्या है, अस्सी लीटर, अस्सी लीटर का एक मिश्रण बनाने के लिए टीना तीन रेशियो दो के अनुपात में दूध और पानी मिलाती है, उसे कितना पानी मिलाना चाहिए ताकि दूध और पानी का अनुपात दो रेशियो तीन हो जाए। देखो करना क्या है, टोटल मिश्रण क्या है हमारे पास अस्सी लीटर, मिश्रण क्या है हमारे पास अस्सी लीटर। दूध और पानी का अनुपात दिया है, दूध यानी मिल्क और वाटर क्या दिया है थ्री रेशियो टू, ठीक है। उसे कितना पानी मिलाया जाना चाहिए ताकि दूध और पानी का अनुपात दो रेशियो तीन हो जाए, कितना हो जाए दो रेशियो तीन, ठीक है। अब मिला के मिलाया क्या जा रहा है ये देखो, मिलाया जा रहा है ताकि दूध और पानी का अनुपात दो रेशियो तीन हो जाए। कितना पानी मिलाना चाहिए, पानी मिला रहा है। देखो अगर पानी मिला रहा है इसमें तो मिल्क को समान कर दो। अगर पानी को मिलाया जा रहा है, मैंने पहले ही बताया था, अगर किसी भी चीज़ में अगर एक चीज़ को बढ़ाते हो तो दूसरी वाली चीज़ वही की वही रहती है। क्या रहती है? वही की वही। तो पहले तीन था, अब दो कैसे हो गया मिल्क? तो इसको समान करो। कैसे करोगे समान? इसको दो से गुणा कर दो, इसको तीन से गुणा कर दो, बस। इसको दो से किया है तो इससे दो से करना पड़ेगा, इसको तीन से किया तो इसको तीन से करना पड़ेगा। देखो हो गया, ये हो गया सिक्स रेशियो फोर और ये हो जाएगा सिक्स रेशियो नाइन। देखो सेम हो गया मिल्क, मिल्क हमारा सेम हो गया। अब क्या किया है इसने, क्या किया है, चार से नौ हुआ है, क्या हुआ है, पाँच बढ़ा है। कितना बढ़ा है, पाँच। देखो अगर चार से नौ हुआ है तो कितना बढ़ा है हमारा, पाँच, पाँच रेशियो बढ़ा है। देखो टोटल मिश्रण कितना था, दस, छः तो मिल्क था, चार पानी, कितना था, दस। दस रेशियो के बराबर दिया है अस्सी लीटर, तो एक रेशियो के बराबर वो कितना हो जाएगा, आठ लीटर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। देखो अगर एक लीटर के बराबर, एक रेशियो के बराबर आठ लीटर होता है तो यहाँ से चार से पाँच हुआ है, कितना हुआ है, चार से पाँच, तो कितना हो जाएगा, आठ से गुणा कर दो, चालीस। इसे चालीस लीटर पानी और मिलाया जाना चाहिए ताकि उसका जो रेशियो है, अनुपात है दूध और पानी का, दो रेशियो तीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, दो रेशियो तीन हो जाएगा। देखो ऐसे होना था क्वेश्चन। कोई दिक्कत है क्वेश्चन में बताओ, कितनी आसानी से क्वेश्चन हुआ।
देखो अगला क्वेश्चन देखो, बहुत ही आसानी से और एकदम उस तरीके से कराएंगे हम क्वेश्चन को, जब तक तुम्हारी समझ में आना जाए क्वेश्चन, जब तक कराते रहेंगे और समझाते रहेंगे। ऐसा नहीं है कि जैसे बड़े चैनलों की तरह आपको अगर बेसिक से स्टार्टिंग कर रहे हो तो आपके लिए ये क्लास बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है, क्योंकि अगर हम इसे समझाते हैं तो समझाते हैं तो बेसिक से और एक एक चीज़ बता के समझाते हैं। ऐसा नहीं है कि और क्लासों की तरह जो और चैनल हैं हमारे उनकी तरह डायरेक्ट ही जैसे मन उन्होंने किया नाइन इंटू सेवन तो गुणा करना है इसका, डायरेक्ट ही लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है, करना क्या है, डायरेक्ट यहाँ से सेवन उठाया और यहाँ से इंटू इंटू यहाँ यहाँ कर दिया, डायरेक्ट लिख दिया तिरसठ। अब बच्चे को समझ में जो पढ़ा हुआ है, पहले से कहीं कोचिंग की है, उसकी तो समझ में आ जाता है, पर लेकिन जो बेसिक से तैयारी कर रहा है उसकी समझ में नहीं आता है। ठीक है, इसी वजह से एक एक चीज़ को समझा के बताया जाता है। देखो श्री एक्स और श्री वाई की सालाना आमदनी दे रहा है नौ रेशियो आठ के अनुपात में और उनके खर्चे का अनुपात है पाँच रेशियो चार। यदि दोनों व्यक्तिगत रूप से पाँच हज़ार रुपये बचा पाते हैं तो श्री वाई का खर्चा कितना होगा? देखो कैसे करना है इसे। आय कितनी है एक्स और वाई की, एक्स और वाई की आय दे रहा है नौ रेशियो आठ, ठीक, नौ रेशियो आठ, और उनके खर्चे कितने हैं? खर्चे हैं हमारे पाँच रेशियो चार, कितने हैं? पाँच रेशियो चार के अनुपात में। यदि दोनों व्यक्तिगत रूप से पाँच हज़ार रुपये बचा पाते हैं तो श्री बाई का खर्चा कितना है? देखो क्या है हमारा, क्या बचा पा रहा है? पाँच, ठीक। देखो यहाँ से इसका अंतर देखो, इसका अंतर देखो, इनकम खर्चा बचत सेविंग यहाँ आएगी। सेविंग कितनी है इसकी? नौ से पाँच खर्च हुए, क्या बचा? चार। आठ से चार खर्च हुए, क्या बचा? चार। ठीक है, बचा क्या रहा है उसमें? पाँच हज़ार रुपये। प्रत्येक व्यक्ति पाँच हज़ार रुपये बचा रहा है, यानी कि प्रत्येक व्यक्ति के पाँच हज़ार रुपये बचाए जा रहे हैं, यानी कि चार रेशियो बराबर पाँच, चार रेशियो बराबर पाँच हज़ार। अगर चार रेशियो बराबर पाँच हज़ार रुपये है तो ये बताइए मुझे श्री बाई का खर्चा कितना है? बताओ। चार रेशियो के बराबर अगर पाँच हज़ार रुपये आपको दे रहा है इसमें, तो मुझे ये बताओ, उसमें पूछ रहा है तो श्री बाई का खर्चा कितना होगा? तो श्री बाई का खर्चा कितना है यहाँ पे? चार रेशियो, तो कितना हो जाएगा बताओ? डायरेक्ट ही बता सकती हो, चार रेशियो बराबर हमारा पाँच हुआ है। कितना हुआ है? चार रेशियो बराबर पाँच। देखो ऑप्शन क्या है हमारा? ए। ऑप्शन क्या है हमारा? Answer option A.
देखो क्या था इसमें, कुछ नहीं। देखो बस समझने समझने की दिक्कत है थोड़ी सी, और कुछ नहीं है। थोड़ा लैंग्वेज का फ़र्क पड़ जाता है, स्टूडेंट की समझ में थोड़ा, नए स्टूडेंट की समझ में थोड़ा कम आता है, तो इसको समझाना पड़ता है सिंपल लैंग्वेज में। बस यही है समझाने का। देखो अगला क्वेश्चन देखो, देखो देखो क्वेश्चन ख़त्म। चलो देखो आज हमारे क्वेश्चन इतने ही थे, आज के लास्ट क्वेश्चन जो क्वेश्चन थे हमारे हो चुके। अब हम अगली वीडियो भी लेके आएंगे, उसमें भी हमारे 10 से 12 क्वेश्चन होंगे। हम 10 से 12 क्वेश्चन इसलिए कराते हैं क्योंकि अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कराएंगे तो स्टूडेंट की समझ में, जो नया स्टूडेंट है उसकी समझ में थोड़ा कम आएगा और समझ ये नहीं पाएगा कि कैसे किया जा रहा है, कौन सा क्वेश्चन को किस तरीके से किया जा रहा है। थोड़ा कम मिलेगा उसे तो अच्छे से कर पाएगा। इस वजह से थोड़ा करने के लिए हमें थोड़ा कम क्वेश्चन उठाने पड़ते हैं, उसी तरीके से क्वेश्चन लेने पड़ते हैं जिससे नए बच्चे को थोड़ा समझ में आ, आ सके। पुराने बच्चे को तो कोई दिक्कत नहीं है, वो तो कितने भी क्वेश्चन कर सकता है, पर लेकिन उसको भी थोड़ा ज़्यादा क्वेश्चन करने पर दिक्कत आ ही जाती है। तो इस वजह से थोड़ा हम कम ही क्वेश्चन लेके आते हैं। आप ये समझते होगे 10 से 12 क्वेश्चन लेके आते हो, इसमें क्या हो जाता है, पर लेकिन हो जाता है, वो स्टूडेंट को समझ में आता है, जो नया स्टूडेंट है उसकी अच्छे से समझ में आता है कि 10 से 12 क्वेश्चन मेरे लिए क्या मायने रखते हैं। तो चलो दोस्तों, अगर आज की वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल hifiteachingclasses को सब्सक्राइब करना, और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की ज़रूरत है आपको, और हमें आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, जिससे हमारा चैनल आपके लिए कुछ करने का प्रयास कर रहा है तो वो सफल हो। ठीक है दोस्तों, तो चलो दोस्तों आज की क्लास का हम यहीं पे एंड करते हैं। चलो नमस्कार दोस्तों।